Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को एक sweater design बताने वाली हूँ बनाने के लिए, जो कि आप इसे गर्ल्स के sweater में अप्लाई कर सकती हैं। यहाँ पे मैंने कुछ फंदे जो हैं निकाल लिए हैं और एक कुछ फंदे यहाँ पे मैंने बॉर्डर के सैंपल के लिए बीन करके रख लिया है। आप जो इस तरीके से बॉर्डर बनाने के बाद इस डिज़ाइन को अप्लाई करें, आप इसे बॉयज़ बेबीज़ जो होते हैं उसके भी sweater में अप्लाई कर सकती हैं, कैप में भी इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। मैं आपको स्टार्टिंग से इस डिज़ाइन को बना करके दिखाऊंगी कि कैसे बनेगा। तो फिर चलिए बनाते हैं इस डिज़ाइन को। उससे पहले अगर आप, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि मैं कोई भी वीडियो इस तरीके से जो है स्टार्ट करेंगे। हम पहले फंदे को स्किप करेंगे, आप चाहे तो इसे बीन सकती हैं। फिर फंदा अपनी ओर लेकर के आएंगे उनको और दो फंदे जो है उल्टे बीनेंगे। अब जितने भी फंदों में बना रही हैं बस ये वाला स्टार्टिंग के दो फंदे उल्टे बना लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, ये दो फंदों का एक फंदा करना है। ये दो फंदों का एक साथ ही हम यहाँ पे घटा देंगे। उसके बाद यहाँ पे एक ऊन को लपेटेंगे और इधर से भी हमें दो फंदे लेने हैं और इस तरीके से पीछे साइड से इन दो फंदों का एक फंदा कर लेना है। यहाँ पे देखिए दो फंदे हमने यहाँ पे घटा लिए, एक ये इस साइड एक इस साइड और एक फंदा जो है यहाँ पे एक्स्ट्रा बना है। उसके बाद फिर उनको अपनी ओर करेंगे और दो फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे और यहाँ पे फाइव फंद फोर फंदों का पैटर्न रहेगा। जैसे कि देखिए यहाँ पे दो फंदों का एक फंदा करेंगे, दो फंदों का एक फंदा करेंगे, एक फंदा ऐसे ही बना लेंगे उनको और उसके बाद फिर इसे हम देखिए इस तरीके से लेंगे सिलाई में और ये फिर से वापस से हम इसे डालेंगे सिलाई को और दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे इस तरीके से। इसको ही हम यहाँ से रिपीट करेंगे। फोर प्लस यहाँ पे टू सिक्स फंदों का ये पैटर्न जो है रिपीट करते जाएंगे। फिर उनको अपनी ओर लाएंगे, फिर टू फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे करेंगे और यहाँ पे फोर फंदों को जो है टू फंदे बना लेंगे। जैसे कि यहाँ पे दो फंदों को एक साथ घटा लेंगे, फिर यहाँ पे इस तरीके से उनको सिंपल ही सिलाई में ऐसे ही करना है और इसे इस तरीके से लेनी है और इधर से भी दो फंदों का एक फंदा कर लेंगे। इसी को हम रिपीट करके इस रो को पूरा कंप्लीट कर लेंगे। आप जितने भी फंदों में इस डिज़ाइन को बना रही हैं इसे आप आसानी से बना लीजिएगा। इस तरीके से लपेटेंगे और फिर इस तरीके से सिलाई में चढ़ाएंगे और फिर इसे पीछे से हम घटा देंगे वापस से। एक दो उनको पीछे एक यहाँ पे उनको लपेटेंगे, फिर इस तरीके से, फिर इन दो फंदों को एक फंदा बना लेंगे। इसी तरीके से पूरी रो हम बीन लेंगे। अब जो है रॉन्ग साइड से हमें देखिए दो फंदे जो उल्टे बनाए हैं, इसे हमें सीधा बीनना है और यहाँ पे तीन फंदे जो है, इसे हमें उल्टा बीनना है रॉन्ग साइड से। देखिए पहले फंदे को हम इस तरीके से उल्टा बीनेंगे एक, और ये जो एक्स्ट्रा फंदे हमने बनाए हैं उसे भी उल्टा बीनना है और उसके बाद भी मतलब तीन फंदे हमें सीधे बीनने हैं, फिर उनको पीछे करेंगे, दो फंदे यहाँ पे उल्टे बीनेंगे राइट साइड से, उनको अपनी ओर लेके आएँगे, वापस से हमें तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, उनको पीछे, दो फंदे सीधे, रॉन्ग साइड से आपको ऐसे ही बीन करके कंप्लीट करना है। तीन फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। अब ये डिजाइन का पहला रो बीन लेने के बाद कुछ इस तरीके से नजर आएँगे। देखिए फ्रेंड्स, ये दो फंदे जो है इसे कंटिन्यू करेंगे, उल्टा ही बीनेंगे, बस ये तीन फंदों में जो है पैटर्न बनाएँगे। देखिए कैसे, पहले फंदे को स्किप कर लेंगे और दो फंदे यहाँ पे उल्टा बीन लेंगे, फिर उनको पीछे करेंगे और ये जो सीधा वाला फंदा है इसे हम सीधा बीन लेंगे और जो एक्स्ट्रा फंदा हमने बनाया है वहाँ पे एक और हम एक्स्ट्रा फंदा बनाएँगे। देखिए ये बीच में जो एक्स्ट्रा फंदा है उसके दोनों साइड हमें फंदे बनाने हैं और इस वाले बीच वाले फंदे को सीधा बीन लेंगे। यहाँ पे भी एक फंदा और बना लेंगे और यहाँ पे सीधा बीन लेंगे। तो अब टोटल यहाँ पे हो जाएँगे फाइव फंदे, जो कि हम रॉन्ग साइड से इन फाइव फंदों को उल्टा बीनेंगे। वापस से ये दो फंदे जो है उसे हम उल्टा बीन लेंगे, उनको पीछे करेंगे। अगेन हमें इसमें हमें रिपीट करना है उसी पैटर्न को। पहले फंदे को सीधा बीन लेंगे, फिर यहाँ पे उनको लपेटेंगे और फिर इस वाले फंदे जो एक्स्ट्रा फंदे हैं उसे भी हम सीधा बीन लेंगे और फिर यहाँ पे उनको लपेट लेंगे और वापस से सीधा बीन लेंगे। इसी तरीके से आपको पूरी रो जो है बीन के कंप्लीट कर लेनी है और ये जो दो फंदे उल्टे बीन रहे हैं उसे कंटिन्यू करना है। दो फंदे उल्टे, एक फंदे सीधे, ऐसे उनको लपेटेंगे फंदा बढ़ाने के लिए, फिर बीच वाले फंदे बढ़ाने बढ़ाए हुए बनाएँगे, फिर एक और फंदे को लपेट के करेंगे, फिर उनको अपनी ओर लाएँगे, दो फंदे उल्टे बीनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको इस डिजाइन को बनाना है।
फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। इस तरीके से पूरी रो बीन लेंगे हम। अब रॉन्ग साइड से जो है ये जो दो फंदे हैं वो तो उल्टे ही रहेंगे, बीच में जो है फाइव फंदे हमारे सीधे बिनेंगे। तो देखिए पहले फंदे से ही हम यहाँ पे एक, फिर ये एक्स्ट्रा है दो, फिर ये बीच वाला है तीन और फिर एक्स्ट्रा है चार और फिर एक ये पाँच। पाँच फंदे यहाँ पे उल्टे बीनेंगे, फिर उनको पीछे करेंगे और ये दो फंदे सीधे बीन लेंगे, एक और दो। ये तो कंटिन्यू ही रहेगा, फिर आगे करेंगे उनको और यहाँ पे एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। पाँच फंदे उल्टे, उनको पीछे, दो फंदे सीधे, एक और एक ये दो, उनको अपनी ओर वापस से हमें पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार और एक ये पाँच। रॉन्ग साइड से इस तरीके से कंप्लीट करेंगे। पहले हमने दो फंदे यहाँ पे उल्टे बीने थे, अब जो है सॉरी तीन फंदे उल्टे बीने थे, अब यहाँ पे पांच फंदे उल्टे बीनेंगे। इस तरीके से कंप्लीट कर लेंगे इसे बीन के। अब देखिए फ्रेंड्स नेक्स्ट design हमें इसमें ही कैसे करना है। ये बीच में जो है तीन फंदे हैं और ये दो सीधे वाले फंदे हैं। अब हमें देखिए क्या करना है, पहले फंदे को स्किप कर लेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बीनेंगे, उसके बाद उनको पीछे करेंगे और ये जो दो सीधे वाले फंदे हैं इसे हमें ऐसे बीन लेना है। सीधे फंदे बीन लेने के बाद अब ये तीन वाले फंदों में आप ध्यान दीजिएगा, दो फंदे एक साथ इसमें इस तरीके से लेंगे सिलाई में और इस तरीके से बीन लेंगे। अब जो है ये एक फंद दो फंदे हैं तो दोनों को हमें एक साथ नहीं गिराना है, एक फंदे को हम यहाँ पे घटा देंगे और जो ये फंदे बचे हैं प्लस ये वाले फंदे बचे हैं तो इन दोनों को हम इस तरीके से एक और एक दो, दो लेंगे और ये देखिए इस तरीके से लेंगे और इसको हम दो फंदों को घटा लेंगे। वापस से हमारे पास यहाँ पे दो फंदे बच जाते हैं। अब ये दो फंदों को हम यहाँ पे छोड़ देंगे, देख लीजिए। और ये सीधे वाले जो फंदे हैं इसे हमें वापस से सीधा बीन लेना है। उसके बाद फिर बीच में जो दो फंदे उल्टे बीने हैं उसको हमें उल्टा बीन लेना है। वापस से आप देख लीजिए, एक बार मैं बताती हूँ बना करके। ये सीधे वाले जो लाइन है इसे हमें इस तरीके से सीधे ही बीन लेने हैं, इसे टच नहीं करना है कुछ भी। अब जो ये तीन फंदे बीच में है उसको देख लीजिए, ये दो फंदे जो बीच वाले फंदे हैं उसे और एक यहाँ पे जो एक्स्ट्रा फंदे जो बनाए थे उसे हमें ले लेना है, मगर इसमें से दो में से एक ही को यहाँ पे घटाना है, एक को सिलाई में चढ़ाए रखना है। अब जो है इसको देखिए इस तरीके से लेंगे, एक और एक ये दो, दो ले लेंगे दोनों को एक साथ, और यहाँ पे फिर इन दोनों को हम एक साथ ही यहाँ पे घटा देंगे। उसके बाद सिलाई में से दोनों फंदों को उतार लेंगे, कुछ इस तरीके से नजर आएंगे। अब फिर वापस से इस वाले फंदे को बीन लेना है।
तो बीच में देखिए फोर फंदे बन गए। इसी तरीके से आपको पूरी रो जो है बना करके कंप्लीट कर लेना। ये दो फंदे बीच में, दो डिजाइन के बीच का गैपिंग रहेगा। आप चाहे तो एक फंदा भी बना सकती हैं। फिर यहाँ पे सीधे फंदे को बनाना है और ये दो फंदों को हम एक साथ घटाएंगे, मगर इसमें से एक ही फंदे को निकालेंगे। अब एक हो गए, दो हो गए, इन दो फंदों को लेंगे और वापस से एक साथ चढ़ा करके और रॉन्ग साइड से पीछे से इसे हमें घटा देना है इस तरीके से, और फिर ये सीधे फंदे को बीन लेना है। इस तरीके से जो है आपको पूरी रो बना करके कंप्लीट कर लेनी है। अब यहाँ पे इसके रॉन्ग साइड में क्या करना है, दो फंदे तो यहाँ पे सीधे ही बिनाएंगे और यहाँ पे चार फंदे जो है उल्टे बिनाएंगे। पहले हमने यहाँ पे तीन फंदे उल्टे बिने थे, फिर पांच और अभी जो है चार फंदे। देखिए इस तरीके से एक, दो, तीन और एक ये चार, चार फंदे उल्टे, उनको पीछे और ये दो फंदे सीधे, एक, दो, वापस से चार फंदे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे। इस तरीके से रॉन्ग साइड से आपको कंप्लीट कर लेना है बीन करके। अब जो है ये डिज़ाइन हो गया है कंप्लीट। ये फर्स्ट वाला डिज़ाइन जो है यहीं पे क्लोज हो जाएगा। अब जो है यहाँ पे स्टार्टिंग में जो जैसा बनाए थे सेम हम हमें यहाँ पे रिपीट करना है। इसी में जो है डिज़ाइन बनेगा नेक्स्ट वाला। देख लीजिए कैसे। पहले फंदे को स्किप करेंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, उनको पीछे करेंगे और ये देखिए दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे ऐसे। दो फंदों का एक फंदा बना लिए, फिर उनको ऐसे लपेट लेंगे। उसके बाद फिर हमें ये और ये दो फंदे लेने हैं और दो फंदों के वापस से इस तरीके से सिलाई में चढ़ाएंगे और रॉन्ग साइड से इसे घटा देंगे, जैसा कि स्टार्टिंग में घटाया था सेम। अब वापस से तीन फंदे सीधे हो गए, दो फंदे उल्टे, उनको अपनी ओर करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बिनेंगे। अगेन हमें देखिए इस तरीके से दो फंदों को एक साथ लेंगे, उनको ऐसे लपेट लेंगे, फंदे बढ़ा लेंगे, फिर इसे लेंगे और इसे लेंगे, इस तरीके से सीधा कर लेंगे और फिर ये दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो इसी तरीके से आपको ये डिज़ाइन बनाते जाना है और बहुत ही खूबसूरत से डिज़ाइन बन करके तैयार हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट डिज़ाइन यहाँ पे नज़र आ रहे होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन को ही प्रेस करें। So thanks for watching my video, thank you.